Ayurveda has its origin in Ayurveda का उत्वत्ती कौन से वेद में हुआ है? Option A, Rig Ved. Option B, Saam Ved. Option C, Yajur Ved. या फिर Option D, Atherba Ved. Right answer is Option D, Atherba Ved. Atherba Ved में Ayurveda का उल्लेख है. यह ऐसे ही Ayurveda का उत्वत्ती हुआ है. Who among the following was the pioneer of yoga? Yog-sastra उत्वत्ती बाराइटर कौन है? Option A, Patanjali. Option B, Banabhartha. Option C, Atreya. या फिर Option D, Bhrudu Kanta. Right option is Option A, Patanjali. Patanjali ले योग-sastra का रचहिता है. Which one of the following Vedas contains Sacrificial Formula? कौन से Ved में Sacrificial Formula है? Option A, Sam Ved. Option B, Rig Ved. Option C, Yazur Ved. या फिर अपसान दी, अथर बवेट. तो बुलिये कौन सा Ved में है Sacrificial Formula? Right answer is Option C, या जूर वेद में Sacrificial Formula है. which of the following contains the famous गाइत्री मंत्रो फेमास विकाथ जो गाइत्री मंत्र है वो कौन सी बेद में है कौन से गाइत्री मंत्र कौन सा में है और सन ए रिगवेद में गाइत्री मंत्र है मुजिक संगीत कौन सा बेद है और सन ए रिगवेद और सन बी संबेद और सी या जूर्वेद या फिर और संदी अथरबवेद मुजिक संगीत कौन सा बेद से उत्वर्ती हो आए संगीत का दर राइट एंसरी और सन बी संबेद संबेद में मुजिक लिटी के बार में लिखा गुआ है दा वेदिक डेटी इंडर वस दा गॉड आफ एडिक प्याट में जो इंडर देप था वो किस चीज़ का गॉड या फिर भगवान था अप्शन ए फायर अप्शन बी रैन अन थंडर अप्शन C एटर्निटी एफिर अप्शन D वाइंड तु इंडर देप जो था ओ रैन अन थंडर का दबता था which of the following was the god of animal during the latter Vedic period प्रवर्वत्ति वईदिक यूग में god of animal अन्य जो पसू होते है उसका भगवान बादेवता कौन था अप्शन ए इंडर अप्शन बी रूद्रो अप्शन C विस्नू या फिर अप्शन D प्रजापती यहां पर आंसर हो जाएगा अप्शन बी रूद्रा नेक्स्ट दा उपनेशद्स और ए सीरीज और बूक्स डिवोटेड टू यह जो उपनेशद्स है एक किसकी किताब है मतलब इसमें क्या लिखा हुआ है उपनेशद्स में आप्शन ए योगा आप्शन बी सोसल लौ आप्शन C रिलिजियास रिचुल्स या फिर आप्शन D फिलोजफी यह जो चार अप्शन दिये गया है इन चारों में से कौन सा टॉपिक उपनेशद्स में है राइट एंशरीज अप्शन दी फिलोजफी कि डिविशन आप देव्यदिक ससाइटी इंटेवर क्लासेश एंष्म डियारली में सेंट इन तो ब्रॉदिक जो ब्रॉदिक सोसाइटी समस्ता को आपर चार वर्ण थे उस चार वर्णों हम अगो हम जो व्म पाता है चार वर्णों थे ऊंसे बाता जला हम और सबंए बी सी वोपनेश्याद या फिर अफसन दी साथ बदाब राम्भन तो राइट एंसर अफसन बी वूशुक्त अबरिग्वेदा हूँ कॉंपाइल देटेल्स अफ पंचोतंत्रो पंचोतंत्रो राइटर कौन है अफसन एवालमी की अफसन वी वेदव वैस अफसन सी विश्नुस्वार्म या फिर अफसन दी तुल्शिदास यहाब राइट एंसर हो जाएगा विश्नुस्वार्म विश्नुस्वार्म ने ग्रेट तेल्स दा पंचोतंत्रो का राचीटा है नेक्स्स वेशन दो पनेशल सर्दा ग्रेट एपी अफसन पी इस्टोरी बूक्स और संवी सोर्ट ओंड दू फिलोजव्य या फिर आफसन दी लोग फूर्ऐ शोपो निशल जो है ओंड एटेपी के अ यह फिर इस तोरीव में या फिर निनू फिलोजव आ या फिर लोग है एजी क्रेशन था उपनीस आटी जे हिंदू फिलोजाफी का सोर्स है ठीक है राइट अटेंसरी जो अप्शन सी फॉल्यग फॉल्यग वस्नल्थ फिलोण पिजेशन कौन इज्पूर नेयुत आपसेक सुस्रोफ्टो और संही चश्रोक अप्शननी कश्रोक अप्शनी धनन तरी यह पर जो तीनने है सुस्रु तो चारोक एंधनन तरी यह तीनों ही डक्तर याने की फिजिशन था लेकिन जो चारवाख है यह फिजिशन नहीं था इसे फिलोज आफ ठीक है तो रहे टेंसरिया पर हो जाएगा चारवाख आपसें सी तो जो आर्जो थे वो फास्ट कहां पर आय थी इंदिया के कौन से वो जागा था जहाँ पर पहले सेटल हुए थे अपसने सेंटरल इंडिया अपसन वी गैंजितिक द्वाब अपसंसी सब्ट शिंदू या फिर अपसंदी कसमीर और पंजाब यह एंसर रोजाएगा अपसंसी सब्ट शिंदू मॉडर्ण पंजब करिया है कि दफास्ट तू इन्वेट इंडिया वर्द भार्ट वर्ष्ट को सबसे पहले कौन इन्वेट किया था मतलब अक्रमन क्या था अपसन ए आरियंस अपसन बी ग्रीक्स अपसंसी पर्शियंस या फिर अपसंदी आरोप्स ट्रिया पर हो जाएग अपसन ए आरियन इस दफा राइट अंसर आर जोरा फास्ट इंडिया को इन्वेट किया था ठीक है थे नेक्स्ट वेटिक गॉर्ट वस ए ब्रेकर अब द फोर्ट्स और अल्सो ए वायर गॉर्ट तो जो वेडिक देवता थे उसमें से किसको दूर को बिनास करी और युद् अपसन ए इंड्र, अपसन वी यूम, अपसन सी मुरुत या फिर अपसन दी बोरुन तो यह पर राइट अंसर हो जाएगा अपसन ए इंड्र, इंड्र को कहा जाता था दूर को बिनास करी और युद्धो का देप्टा तो इसमें से कौन सा वेद में मैजिक यानि की खाला जादू का उल्लेख है अपसन ए रिख वेदा, अपसन बी सम वेदा, अपसन सी या जूर वेदा, या फिर अपसन दी अथरवर वेदा तो कौन सा होगा, रिख एंचर इस अपसन दी अथरवर वेदा में काला जादू था दा फेमास पोएट कालिदास लिव्ट इन दा कोर्ट आप तो कालिदास किसकी राजत्तकाल में आये थे अपसन ए चंदर गुप्त, अपसन बी चंदर गुप्त टू, अपसन सी समद्र गुप्त या फिर अपसन दी कुमार गुप्त या पर राइट अंसर हो जाएगा का अपसन भी सेगेंग चंदर गुप्त लेंट अंच अंदर गुप्त कर टाइम पर कालिदास उसकी राजयसवा का सबसे प्रसीद कभी था तो रिगवेदिक अर्यांस तो रिगवेदिक अर्यांस मतलब रिगवेद में जो आर जो इंद जो फैमेली था वो कौन से टाइप का था आपसन ए पत्रियानल आपसन ब पत्रियाकल आपसन ची मत्रियाकल ये बाइटन से रोजेग अपसन ब पत्रियाकल याने कि पित्री तंट्रिक था उस्माई अनुवेद बड़ी था प्तियाकल इस विढ प्तिया विड़ी ते ले डिविए प्यू ओंज एब था विडिग था फनू पड्स ये पर शेंचीय के त्रियामेट वहां प्तर आपसन ए भरामीड आपसन ब अनरकर अपसन C पुच अवड़त आपसन D पुससा cooter जेग कर अप्साने बृबहामीर फेमस अस्ट्रोनमार तरुबहाँ डिश टीजिक सेट्स परतें लिजल कि गीपनास्ट अपनिष्टव संवेट्थाज अफेन लूह संवेटर्नास अप्सन सी नम मस्यापीफ्ट अपनिष और्सब्स तुषिका राइड असर कॉनस अ हुगा इड रिटॉलिस्टिक पर्षेप्ट पर टेनिंग तु दु देज्टेंसर अब्स विद की ब्रह्मनास इन अरली वेदिक पियोड बॉर्ण शिस्टेम वास बार्न शिस्टेम किसके भीत आपर गर्दी दुवा था option A, education, option B, worth, option C, occupation, and option D, talent, किस के आधार पर एबर्न सिस्टेम, जो है, A, start होद, right answer हो जाएगा इकाउन सा, option C, occupation, occupation का आधार पर एगटी तो होदा, the Rig Vedic Arians were governed by A, option A, tribal republic, option B, form of democracy, option C, monarchical government, या फिर option D, ruled by elders, the Rig Vedic Arians were governed by, मैंने उस्टाइम पर कौन सा सरकार था, रिग बेट के वाइदिक जूग में, बोलिये, कौन सा सरकार था, option C, monarchical government, मैंने राज तंट्र, the two popular assemblies of the Vedic period were, उस्टाइम पर दोनो popular जनप्रिय असेंब्ली, मतलब संगतन था, कौन सा था, option A, सभा और महा सभा, option B, महा सभा और कानो सभा, option C, सभा और समिति, या फिर option D, would and cool, या पर राइट एंसर हो जाएगा, option C, सभा और समिति,